Hello friends and welcome back to Motor Redefined. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अरिंदम घोष। और फ्रेंड्स फाइनली आज हमारे साथ अवेलेबल है all new Hero Splendor plus Xtec model. जी हाँ फ्रेंड्स, टाइटल थंबनेल लेकर ऑलरेडी आप लोगों ने समझ लिया होगा। आज इस वीडियो के दौरान मैं आप लोगों के साथ इस बाइक की एक डिटेल रिव्यू शेयर करने की कोशिश करूंगा। जी हाँ फ्रेंड्स, नई बाइक है तो क्या चेंजेस आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, क्या सारे टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस है, क्या नई फीचर आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, कितना माइलेज आप इस बाइक के साथ एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कितने प्राइस पॉइंट पर बाइक आपको भी अवेलेबल हो सकती है, इन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो के दौरान मैं आप लोगों को बिल्कुल बताने वाला हूँ। और साथ ही फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले a very special thanks to Bhootnath Motors for providing मेरी इस बाइक, ताकि मैं आप लोगों तक ये रिव्यू पहुंचा सकूं। अगर आप लोग वेस्ट बंगाल के हावड़ा, हुगली, कोलकाता में रहते हैं और हीरो की कोई भी बाइक या स्कूटर खरीदना चाहते हैं तो बिल्कुल भूतनाथ मोटर्स को आप कांटेक्ट कर सकते हैं। डिटेल्स अभी आपको आपके स्क्रीन पर दिख रही होगी। साथ ही मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और कोई क्वेश्चन अगर आप मुझसे पूछना चाहते हैं related to any two wheeler तो बिल्कुल फेसबुक या इंस्टाग्राम पर भी पूछ सकते हैं। आईडी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। मेरी पूरी कोशिश ये रहती है आपकी जितनी भी क्वेरीज होती है मैं उनको आंसर कर सकूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, रिव्यू शुरू करते हैं। तो चलिए friends, 2022 Hero Splendor plus Xtec model का वॉक अराउंड स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले मैं आप लोगों को इस बाइक में मिलने वाली कलर के बारे में बता दूं। टोटल चार कलर आप लोगों को मिल जाती है, sparkling beta blue, canvas black, pearl white, tornado grey. ये टोटल चार कलर आप लोगों को मिलती है। ये जो कलर आप देख पा रहे हैं ये है स्पार्कलिंग बेटा ब्लू, क्योंकि नई कलर है तो इसका थ्री सिक्सटी व्यू भी दे देता हूँ। और साथ ही मैं आप लोगों को बताता चलूंगा कि यहाँ पर आप लोगों को चेंजेस क्या क्या देखने को मिलती है। अगर आप साइड व्यू से देख रहे हैं फ्रेंड्स तो ये जो कलर आप लोग देख पा रहे हैं ब्लैक के ऊपर ये जो ब्लू कलर आप देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत भी है और एक नई चेंज भी है। Splendor Plus अगर आप यहाँ पर लिखी हुई देख रहे हैं तो पहले आप लोगों को थ्री में नहीं मिला करती थी, लेकिन अब अगर आप देख रहे हैं तो ये आप लोग को थ्री में मिल रही है। साथ ही आप देख सकते हैं ब्लू कलर की स्टिकरिंग और ये एक्सटेक भी आप लोग को लिखी हुई मिल रही है जो पहले आप लोग को नहीं मिला करती थी। तो साइड में आप लोग को यहाँ पर ये चीज़ देखने को मिल गई है। साथ ही मैं आप लोग को ये भी दिखा दूँ, ये जो आप मफलर कवर देख रहे हैं ये आप लोग को क्रोम एलिमेंट दी जा रही है ताकि मतलब इसकी जो प्रीमियमनेस है उसको और बढ़ाया जा सके। साथ ही अगर आप यहाँ पर फ्रंट व्यू देखते हैं फ्रेंड्स तो यहाँ पर आप लोग को एलईडी डीआरएल देखने को मिल जाती है। ये ये आप चीज़ देख रहे हैं एलईडी डीआरएल, ठीक है। लेकिन हाँ एक चीज़ बता दूं, अगर आप बाइक को ऑन करते हैं तब ये नहीं जलेगी जब तक आप इसकी इग्निशन को ऑन नहीं करते हैं। साथ ही आप यहाँ पर ये जो ब्लू कलर देख पा रहे हैं ये वाइजर पे ये भी पहले नहीं आया करती थी, तो ये भी आप कह सकते हैं कि काइंड ऑफ यहाँ पर एक चेंज कंपनी ने प्रोवाइड की हुई है। और अगर मैं अब आपको इसकी लेफ्ट साइड पर लेकर आऊँ तो वही मतलब पूरी आप देख सकते हैं जो बाइक है ब्लैकआउट है और साथ में यहाँ पर सिर्फ टैंक में और यहाँ पर साइड पैनल में आप लोगों को ब्लू कलर देखने को मिल जाती है। अब ये दो चेंज के अलावा अगर आप यहाँ पर तीसरी चेंज में अगर आप लोगों को बताऊँ सबसे बड़ी चेंज तो वो है इसकी ब्लूटूथ एनेबल मीटर कंसोल, जो पहले आप लोग को नहीं मिला करती थी, कंपनी अब इसको एक्सटेक मॉडल कहती है। काफ़ी देखने में खूबसूरत है। क्या क्या काम है आगे मैं आप लोगों को बिल्कुल बताऊंगा। साथ ही यहाँ पर जो चार्जिंग सॉकेट है ये तो कंपनी पहले भी प्रोवाइड किया करती थी और यहाँ पर आप लोगों को जो side stand engine cut off sensor है वो भी मिल जाती है। तो ये छोटी मोटी चेंज हो गई यहाँ पर जो कंपनी ने भी प्रोवाइड की हुई है। साथ ही अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर सीट में जो स्टिचिंग दी हुई है यहाँ पर आप देख सकते हैं डुअल टोन कलर तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ यहाँ पर ये ये जो ब्लैक है ये थोड़ी आप कह सकते हैं ग्लेजी ब्लैक है और ये थोड़ी मैट फिनिश वाली ब्लैक में आप लोग की सीट मिल रही है। और थोड़ी कुशनिंग भी जो है ना सीट की अभी थोड़ा और ज़्यादा मेरे ख्याल से सॉफ्ट बना दी गई है, ताकि जो राइड है उसको और ज़्यादा कंफर्टेबल बनाया जा सके। और इसके अलावा एक छोटी सी चीज़ और बता दूँ, यहाँ पर जो इंजन की जो पैनल है वहाँ पर भी कंपनी ने छोटी मोटी चेंज की हुई है। तो आप समझ सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो बाइक है कंपनी अराउंड 28 साल से इंडियन मार्केट में प्रोड्यूस कर रही है और तब जितनी मतलब शुरुआत के दिनों से ये जितनी फेमस थी आज भी उतनी ही ज़्यादा फेमस है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आप लोगों को बता दूं, अप्रैल 2022 में अराउंड दो लाख बीस हज़ार से भी ज़्यादा यूनिट ऑल ओवर इंडिया इसकी सेल हुई। तो आप कह सकते हैं, मतलब आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा पॉपुलर ये बाइक है इंडियन मार्केट में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस बाइक की जो कलर थी या फिर आप कह सकते हैं अपीयरेंस, उसके बारे में बात हो चुकी है। और चलिए अब मैं आप लोगों को इसकी जो प्राइस है वो बता दूँ। अगर वेस्ट बंगाल कोलकाता के हिसाब से आप लोगों को मैं इसका प्राइस बताऊँ एक्सटेक वेरिएंट की इसकी, तो वो बनती है eighty nine thousand five hundred rupees. अब मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप इसकी बेस वेरिएंट पे जाते हैं जहां पर आप लोगों को ब्लूटूथ एनेबल्ड मीटर कंसोल नहीं मिलती है, उसमें आप लोगों को सिर्फ तीन हज़ार रुपये कम पे करना होता है। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर आप सिर्फ तीन हज़ार रुपये पे कर रहे हैं ज़्यादा और आप लोगों को इतनी सारी चीज़ें कंपनी एक्स्ट्रा प्रोवाइड कर रही है। तो ये जो आप तीन चार हज़ार रुपये ज़्यादा पे कर रहे हैं ये कितना ज़्यादा वर्थ है, वॉक अराउंड के दौरान मैं आप लोगों को पूरी तरीके से बताऊंगा। सबसे पहले अगर इसकी फ्रंट व्यू देखा जाए तो जैसे मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है, यहाँ पर आप लोगों को ये high intensity LED position lamp मिल जाती है जो आप लोगों को पहले नहीं मिला करती थी। और आप लोग को यहाँ पर अभी भी हेलोजन की ही लाइट मिल रही है, जिसको अगर आप इग्निशन ऑन करते हैं तो ही ऑपरेट कर सकते हैं। और अगर मैं आप लोग को यहाँ पर थोड़ी सी नीचे बताऊँ तो इसकी जो आप ये मडगार्ड देख रहे हैं ये फाइबर की क्वालिटी है, लेकिन हाँ क्वालिटी बहुत सही है, क्योंकि देखिए कम्युनिटी सेगमेंट की बाइक है, आप रगड़ के यूज़ करने वाले हैं, उस हिसाब से इसकी जो क्वालिटी कंपनी ने प्रोवाइड की है बहुत सही है। और थोड़ी सी नीचे अगर आप और आ जाते हैं और अगर बात किया जाए अभी टायर के बारे में, तो चाहे फ्रंट टायर हो चाहे रियर टायर हो, दोनों ही आप लोगों को सीएट की टायर मिल जाती है। जहाँ तक बात है सेक्शन की तो बता दूँ 80 बाई हंड्रेड सेक्शन की आप लोगों को टायर मिल रही है with 18 inches of alloy wheel. जी हाँ, ये अलॉय व्हील अगर आप देख रहे हैं सेवनटीन इंचेस की नहीं है, एटीन इंचेस की है, ठीक है। और हाँ, यहाँ पर आप लोग को ये अभी ट्यूबलेस मिल रही है जो पहले नहीं मिला करती थी, मतलब लास्ट जो अपडेट कंपनी ने दिया था वहीं से इसको ट्यूबलेस बनाया गया है। अब ये बहुत सही भी है, ठीक है। कम्युनिटी सेगमेंट की बाइक है, आप रगड़ के यूज़ करेंगे, अगर कभी मतलब इसमें कुछ मतलब पंचर वगैरह हो भी जाता है तो आपको थोड़ा सा टाइम मिलता है कि आप नियरेस्ट सर्विस स्टेशन पर जाके इसको आप सही करवा सकें। और उसके अलावा अगर मैं आप लोगों को इसकी ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में बताऊँ तो यहाँ पर आप लोग को आई टेक्नोलॉजी मिलती है। जैसे मैं हर वीडियो में कहता हूँ, जैसे ही आप यहाँ पर रियर ब्रेक अप्लाई कर रहे होते हैं, रियर ब्रेक तो अप्लाई होती है, साथ में फ्रंट ब्रेक भी अप्लाई होती है ताकि जो ब्रेकिंग सिस्टम है उसको और ज़्यादा तगड़ा बनाया जा सके, ठीक है। जो ब्रेकिंग आप कर रहे हैं उसको और ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जा सके। साथ ही यहाँ पर अगर आप फ्रंट ब्रेक देखते हैं तो यहाँ पर आप लोग को 130 mm की फ्रंट ब्रेक मिलती है। और जहाँ तक बात है सस्पेंशन की तो यहाँ पर आप लोग को कन्वेंशनल टेलीस्कोपिक फोक मिलती है। साथ ही यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो रिफ्लेक्टर है वो भी यहाँ पर आप लोग को मिल रही है। और चलिए अब मैं आप लोगों को इस बाइक की जो हार्ट है इंजन उसके बारे में बता दूँ। यहाँ आप लोगों को ninety seven point two C C O H C air cooled fuel injected engine मिल रही है, जहां पर कंपनी कहती है कि i three S and Xsense technology के कंपनी ने इस्तेमाल किया हुआ है। क्या है ये टेक्नोलॉजी, आगे मैं आप लोगों को वीडियो के दौरान बिल्कुल बताऊंगा। अब अगर पावर और टॉर्क की बात की जाए तो यहाँ पर आप लोग को 8.02 पी एस की मैक्सिमम पावर मिलती है 8000 आरपीएम पे। और अगर आप टॉर्क कहते हैं तो 8.05 न्यूटन मीटर की मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर आप लोग को मिल जाती है 6000 आरपीएम पे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आप लोग को फोर स्पीड गियर बॉक्स मिलती है, ठीक है, मतलब चार गियर के साथ ये इंजन आप लोग को मिल रही है। जहाँ तक बात है इसकी कॉम्पिटिटर की तो मैं बता दूँ अगर आप यहाँ पर रेडियन में देखते हैं तो वहाँ पर आप लोग को eight point zero eight B H P की पावर मिलती है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि पॉइंट जीरो सिक्स बी एच पी की वहाँ पर आप लोग को पावर ज़्यादा मिल रही है। और अगर आप टॉर्क की बात कहते हैं तो वहाँ पर आप लोग को 8.7 न्यूटन मीटर की टॉर्क मिलती है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि 0.7 न्यूटन मीटर की टॉर्क वहाँ पर ज़्यादा है। और वहीं अगर आप रेडियो प्लेटिना में देखते हैं तो वहाँ पर आप लोग को 7.9 पी एस की पावर मिलती है, तो आप कह सकते हैं कि वहाँ पर आप लोग को यहाँ से कम पावर मिल रही है। और अगर आप आ, मतलब टॉर्क भी देखते हैं तो वहाँ पर आप लोग को थोड़ी सी टॉर्क ज़्यादा मिलती है, ठीक है, मतलब 8.3 न्यूटन मीटर का वहाँ पर आप लोग को टॉर्क मिलता है। इन शॉर्ट आप कह सकते हैं कि उन्नीस बीस का फर्क है, बहुत ज़्यादा तीनों बाइकों में आप लोगों को पावर और टॉर्क डिलीवरी में फ़र्क नहीं दिखेगा। लेकिन हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कम्युनिटी सेगमेंट की बाइक है तो यहाँ पर जो किक स्टार्ट है वो कंपनी ने बिल्कुल दिया हुआ है। और साथ ही अगर आप ये क्रैश गार्ड देख रहे हैं तो ये पूरा एक यूनिट है और ये काफ़ी ज़्यादा तगड़ा भी है। कभी अगर आपकी बाइक साइड वाइज गिरती है तो आपकी जो बाइक है उसमें स्क्रैच आने की जो चांसेस है या फिर बाइक को जो क्षति पहुँचने की चांसेस है बहुत कम हो जाती है। और साथ ही अगर आप यहाँ पर ब्रेक लीवर देख रहे हैं तो यहाँ पर जो नर्लिंग वगैरह की गई है ये बहुत सही है, मतलब क्वालिटी में कहने की कोशिश कर रहा हूँ बहुत तगड़ी है। और आपकी जो जूती है वो इंजन के साथ टच ना करे उस हिसाब से ये जो स्ट्रक्चर बनाया गया है ये भी बहुत खास लगती है मुझे। और मैंने आप लोग को ऑलरेडी बताया हुआ है क्रोम एलिमेंट का यूज़ किया गया है ताकि यहाँ पर इसकी जो मतलब फिनिश है उसको और ज़्यादा प्रीमियम बनाया जा सके। अब अगर मैं आप लोग को इसकी रियर साइड के बारे में बताऊं, ठीक है, तो यहाँ पर सेम जैसे आप लोग को फ्रंट में मिल रही थी सीएट की टायर मिल रही है, एटी बाई हंड्रेड सेक्शन की ही टायर मिल रही है, eighteen inches of alloy wheel के साथ। एक चीज़ बता दूं, ये भी बिल्कुल ट्यूबलेस है। और जहाँ तक बात है ब्रेकिंग की, जैसे आप लोग को फ्रंट में मिल रही थी रियर में भी आप लोग को हंड्रेड थर्टी एम की ड्रम ब्रेक ही मिल रही है। और जहाँ तक बात है रियर सस्पेंशन की, तो यहाँ पर आप लोग को five step adjustable hydraulic shock absorber मिल रही है। जो शॉक एब्जॉर्बर यहाँ पर आप लोग को राइट साइड में मिल रही है, लेफ्ट साइड में भी आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम ही आप लोगों को मिल रही है। तो ये मैंने आप लोगों को यहाँ पर जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस थी वो बता दी है। और चलिए अब इसकी जो डिमेंशंस है उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जहाँ तक बात है सीट हाइट की, तो बता दूँ 785 mm ऑफ सीट हाइट यहाँ पर आप लोग को मिल रही है। स्ट्रेट मतलब ये बनता है कि अगर आपकी हाइट अराउंड 5455 तक की है तो इस बाइक को आप आराम से मैनेज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होनी चाहिए। जहाँ तक बात है ग्राउंड क्लियरेंस की, 165 mm की ग्राउंड क्लियरेंस, तो अगर आप डे टू डे लाइफ में अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, डेली राइड के लिए, तो मेरे ख्याल से इंडियन रोड्स में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। लेकिन अगर आप गाँव देहात में चला रहे हैं तो आपको थोड़ा सा देख संभल के चलाना होगा, क्योंकि ग्राउंड क्लियरेंस 165 की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो मतलब नॉर्मल रोड्स के लिए तो ठीक है, लेकिन हाँ अगर आप थोड़ी पथरीली रास्ते पर जा रहे हैं, मतलब ऑफ रोड पर जा रहे हैं, तो वहाँ पर थोड़ी सी संभल के आपको बिल्कुल चलानी होगी। और जहाँ तक बात है यहाँ पर मिलने वाली टैंक कैपेसिटी की, 9.8 लीटर की यहाँ पर आप लोग को टैंक मिल रही है। स्ट्रेट मतलब ये बनता है कि आपको अराउंड 60 से 70 किलोमीटर तक की यहाँ पर आप लोग को माइलेज बिल्कुल मिल जानी चाहिए। अब देखिए इसके भी कंडीशन सेम है, बहुत ज़्यादा आप रेव नहीं कर रहे हैं। अगर आप 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर अगर आप हमेशा चला रहे हैं तो इतना माइलेज आपको पक्का नहीं मिलने वाला। लेकिन हाँ अगर आप economic range 50 to 60 kilometre per hour की अगर आप स्पीड पर चला रहे हैं तो मेरे ख्याल से 60 से 70 किलोमीटर तक की माइलेज इसमें आप लोग को बिल्कुल मिल जाना चाहिए, ठीक है। बाकी अगर आप इस बाइक को ऑलरेडी चला रहे हैं तो क्या आपका माइलेज है, क्या आपका एक्सपीरियंस इस बाइक के साथ, नीचे बिल्कुल मेंशन कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और कर्व वेट की जहां तक बात है, 112 किलोग्राम की इसकी जस्ट 112 किलोग्राम की कर्व वेट है। मैं बिल्कुल कह सकता हूं कि ये इस बाइक की यूएसपी है, क्योंकि अगर आप रेडियन या फिर अगर आप प्लेटिना पे चले जाते हैं वहाँ पर आप लोग को 116 117 किलोग्राम तक की कर्व वेट दिखती है। तो आप कह सकते हैं कि अराउंड पाँच से छः किलोग्राम तक ये हल्की है अगर आप इसको इसी कॉम्पिटिटर्स के साथ कंपेयर करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आप लोगों को इस बाइक में मिलने वाले टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो बता दिया है। और चलिए अब इसकी सबसे बड़ी फीचर के बारे में बात करते हैं, जो कि है इसकी ब्लूटूथ एनेबल मीटर कंसोल। एक बार इसको दोबारा ऑफ करके ऑन करते हैं, देख सकते हैं पूरी तरीके से स्वाइप लेती है।
ठीक है। और देखिए अभी ये कहेगी हेलो माई हीरो करके, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग को स्पीडो देखने को मिलता है, ठीक है। और आप देखिए ये लो फ्यूल इंडिकेटर है, मतलब अभी फ्यूल कम है तो फ्यूल भरने को कह रही है। यहाँ पर आप लोगों को जो रियल टाइम जो माइलेज इंडिकेटर है वो भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। साथ ही यहाँ पर मोटर सेट का एक ही बटन है, तो अगर आप इसको प्रेस करते हैं ट्रिप ए ट्रिप बी और दोबारा देखिए ये ओडो पे आ जाती है। और अब मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊं, ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखिए अगर आप टर्न इंडिकेटर इस्तेमाल करते हैं तो वो यहाँ पर इंडिकेट हो जाती है। साथ ही अगर आप यहाँ पर ये आपकी अगर साइड स्टैंड अगर गिरी हुई है, ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर भी इंडिकेट हुई है। साथ ही यहाँ पर अगर आप मतलब लाइट वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो यहाँ पर इंडिकेट हो जाती है। और अगर i3s ऑन है तो वो भी यहाँ पर इंडिकेट होती है, ठीक है। और i3s क्या है आगे मैं भी आपको बताने वाला हूँ। और साथ ही अगर आप यहाँ पर मतलब फ्यूल जो गेज है उसका भी इंडिकेटर आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो आप कह सकते हैं कि मतलब अगर आप इसको ब्लूटूथ से जोड़ते हैं, अगर हीरो की जो राइड गाइड ऐप है उसके साथ अगर आप जोड़ते हैं ब्लूटूथ के साथ, तो अगर कोई कॉल आती है उसका इंडिकेशन मतलब कोई नाम के हिसाब से आपको यहाँ पर शो हो जाती है। अगर कोई मैसेज आ रहा है तो वो आपको इंडिकेट हो जाती है। मतलब समझ सकते हैं कि अगर आपकी मतलब कुछ मैसेज या फ़ोन वगैरह आ रहा है तो आपको पॉकेट से निकाल के नहीं देखना होगा, ठीक है, तो वो यहाँ पर बिल्कुल शो हो जाती है। तो आप कह सकते हैं पर्पसफुली ये बहुत सही चीज़ कंपनी ने यहाँ पर इंप्लीमेंट की हुई है। और चलिए अब मैं इसकी जो साइड स्टैंड है उसको हटा देता हूँ। और अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ पर i3s की टेक्नोलॉजी भी कंपनी ने डाली हुई है, ठीक है। अब i3s क्या है फ्रेंड्स, देखिए जब आप ट्रैफिक पे है पाँच से दस सेकंड अगर आपकी गाड़ी आइडल पे है तो इंजन क्या करती है अपने आप शट शट डाउन हो जाती है, ताकि यहाँ पर माइलेज को कंट्रोल किया जा सके। और अब दोबारा ऑन कैसे करेंगे, जस्ट आपको ये जो क्लच है उसको दोबारा दबाना है, आपकी गाड़ी जो है अपने आप ऑन हो जाती है। तो ये आप कह सकते हैं माइलेज को मेंटेन करने के लिए ये एक बहुत चीज़, एक बहुत सही चीज़ कंपनी ने डाली हुई है। और साथ ही यहाँ पर आप लोग को एक्सेंस की टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है, मतलब बैंक एंगल सेंसर आप लोग को यहाँ पर मिल जाता है, या फिर अगर आप इसमें जो एफ देख रहे हैं वो भी आप लोग को एक्सेंस टेक्नोलॉजी के अंडर ही मिलता है। मतलब कंपनी ये कोशिश कर रही है कि आपकी जो ओवरऑल राइड है उसको ज़्यादा से ज़्यादा कंफर्टेबल और ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फाइंग बनाया जा सके, ठीक है। और साथ ही मैंने आप लोग को ऑलरेडी बताया हुआ है कि यहाँ पर एक चीज़ और कंपनी ने डाली हुई है, वो है side stand engine cut off sensor. अब इसमें होता क्या है फ्रेंड्स, कभी अगर आपकी साइड स्टैंड लगी हुई है, जैसे ही आप गाड़ी पे गाड़ी को स्टार्ट करके जैसे ही आप गियर पे डालते हैं आपकी गाड़ी ऑटोमेटिक शट डाउन हो जाती है, ताकि साइड स्टैंड की वजह से आपको कोई एक्सीडेंट ना झेलना पड़े। और अगर आप थोड़ी सी पीछे यहाँ पर आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो चेन सिस्टम है क्लोज्ड है, मतलब अगर ओपन रहती है तो मेंटेनेंस से बहुत ज़्यादा खर्चा आता है, वो आपको यहाँ पर नहीं आएगी। और अगर आप लेफ्ट सेक्शन में देखते हैं तो साड़ी गार्ड आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। क्वालिटी की अगर बात की जाए बहुत स्टडी क्वालिटी की यहाँ पर आपको मिल रही है। और हाँ, यहाँ पर एक छोटा सा एंड प्यारा सा आप लोगों को यहाँ पर ये मतलब इंटीग्रेटेड फुटरेस्ट जो मिल रही है मेरे को मेरे ख्याल से तो बहुत सही है। और अगर थोड़ी सी पीछे मैं यहाँ पर आ जाऊँ, आप लोगों को बताऊँ अबाउट इट्स रियर व्यू, तो यहाँ पर आप लोग को हैलोजन की ही ये जो टेल लैंप है वो मिल जाती है। साथ ही जो टर्न इंडिकेटर्स देख रहे हैं अभी भी आप लोगों को ये हैलोजन की ही मिलती है। तो ये फ्रेंड्स मैंने आप लोगों को जो फीचर्स थे उसके बारे में बताई है। अब अगर मैं हैंडल बार के बारे में बताऊं तो यहाँ पर जो मतलब पास लाइट की जो स्विच है या फिर हाई बीम लो बीम की जो स्विच है वो आप लोगों को यहीं पर मिल जाती है, ठीक है। और नीचे है मतलब टर्न इंडिकेटर, ठीक है, और इसके नीचे है हॉर्न। हॉर्न फ्रेंड्स डिसेंट है, ठीक है, कम्युनिटी सेगमेंट की बाइक है उस हिसाब से डिसेंट हॉर्न है। और ये i3s का बटन है, कोई मतलब इग्निशन ऑन ऑफ करने की स्विच नहीं है। चलिए अब मैं इंजन को ऑन करके इसकी जो exhaust Sound है वो भी आप लोगों को सुना दूँ।
ये आपको यहाँ से डायरेक्ट ऑफ करना होगा। तो एक चीज़ तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा क्लियर है कि यहाँ पर मतलब इंजन की जो रिफाइनमेंट है उसकी आवाज़ से ही बिल्कुल समझ में आती है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आप लोगों को इस बाइक पे मिलने वाले जितनी भी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस थी, फीचर्स थी, सब कुछ बता दिया। अब मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि क्या ये बाइक आप लोगों के लिए खरीदना सही होगा अगर आप इसको कंपेयर करते हैं इसकी कॉम्पिटिटर्स के साथ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों को जो ब्लूटूथ एनेबल्ड मीटर कंसोल मिल रहा है, ये आप लोगों को सेगमेंट फर्स्ट फीचर मिल रहा है जो आप लोगों को प्लैटिना या रेडियन में नहीं मिलेगी। अब देखिए, पॉकेट से आपको बार बार फोन निकाल के नहीं देखना होगा कि कौन मैसेज कर रहा है या कौन फ़ोन मुझे कर रहा है, ठीक है, वो सब आपको यहाँ पर कंसोल में दिख जाती है। तो मेरे ख्याल से ब्लूटूथ का जो पर्पस है कंपनी ने यहाँ पर बहुत सही डाला हुआ है। और मैंने आप लोग को ऑलरेडी बताया कि अगर प्राइस के बारे में देखा जाए फ्रेंड्स तो दो चार हज़ार रुपये तक का डिफरेंस है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस भी आप लोगों को देखने को नहीं मिलती है। इंजन भी अगर आप देखते हैं तो उस हिसाब से पावर या टॉर्क भी अगर आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा तीनों बाइकों में मैंने आप लोग को ऑलरेडी मतलब कंपैरिजन दी हुई है, बहुत ज़्यादा वहाँ पर भी डिफरेंस नहीं है, उन्नीस बीस तक का फ़र्क है, ठीक है। तो अब मेरे ख्याल से अगर आप चला के देखेंगे तीनों बाइकों को तो तीनों बाइकों में आप लोग को बहुत ज़्यादा डिफरेंस चला के भी समझ में नहीं आने वाली है। तो इन शॉर्ट फ्रेंड्स मैं बिल्कुल कह सकता हूँ, अगर आप लोग को Hero की बाइक पसंद थी, अगर आप लोग को एक लो अगर आप लोग को एक लो मेंटेनेंस वाली बाइक चाहिए, अगर आपको ये भी चाहिए साठ सत्तर किलोमीटर तक की मुझे माइलेज चाहिए एक बाइक में से, डेली राइड के लिए आप इसको यूज़ करने वाले हैं, रगड़ के आप इसको यूज़ करेंगे, साथ ही आप लोग को मतलब आप टेक सेवी भी है, आपको ब्लूटूथ जैसी मीटर कंसोल जैसी सुविधा भी उसमें चाहिए थी, तो मेरे ख्याल से 100 सीसी में, 100 सीसी में ये बाइक आप लोग के लिए एक परफेक्ट चॉइस बिल्कुल बन सकती है। फ्रेंड्स, आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप लोग मुझे बिल्कुल बताइएगा कि ये बाइक आप लोगों को कैसी लगी, नीचे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल मेंशन कीजिएगा। मिलता है एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then ride safe and जय हिंद।